इसी तरह से आखों का एक रोग होता है जिसको केटरेक्ट कहते हैं मोतिया बिन्द को गलाने की टाकत अगर गुनिया में किसी चीज में है तो वो कांदे की रस में बिना ओपरेशन अगर आपको आखे ठीक रखनी है तो कांदे का रस सतत आखों में डाली है जिंदगी भर आप चाहते हैं कि आखों को चश्मा ना चड़े और कभी भी आखे आखे आखी खराब ना हो तो कांदे का रस आख अप अपनी आखों में डाली है आप में से किसी को भी मोतिया बिंद हो गया हो और आप नहीं चाहते कि आपका ओपरेशन हो या आपके पास ओपरेशन करानी के लिए पैसा नहीं है तो आप कांदे के रस से मोतिया बिंद को गला सकते हैं और आखें ठीक कर सकते हैं इसको कितने दिन लेना है कैसे लेना है इसका सूत्र में बता देता हूँ कागज फैन हो तो लिख लिजे क्योंकि ये बहुत काम आये था एक चमच पांद्रे कांदे का रस देखिए कांदा एक ही कामता है जिसको पांद्रा कांदा कहते है यह लाल वाला किसी काम का नहीं है आउशदीय गुर्ण जो है वो सफेद प्याज में ही है पांडरे कांदे में ही है लाल वाले में कोई आउशदीय गुर्ण नहीं है वो तो खाने के लिए आप खा सकते हैं आउशदीय गुर्ण उसमें नहीं है और यह जो है वो पांड्रे कांदे में है तो पांड्रे कांदे का एक चम्मच रस ले लीजे एक चम्मच इसमें लिंबू का रस बिला दीजे एक नीबू आता है जिसको बेदाना नीबू कहते है जिसमें ज्यादा बीज नहीं होते है वो बहुत अच्छा है तो एक चम्मच प्रिंगू का रस एक चमच पांग्रे कांदे का रस फिर इसमें आप मद मिला देज़ें लगवक तीन से चार चमच मद और इसी में एक चमच गुलाब जल मिला देज़ें यह चारों को मिलाकर एक बाटली में भरके रख ली और खुव अच्छे से हिलाकर एक एक थे मांख में डाली एक महिने लगातर डाल दिया तो मुतिया बिंद आपका कटके निकल जाए गुलाब जल एक चमच जितना आपका कांदे का रस उतना ही गुलाब जल उतना ही अब ये जो सोल्यूशन तयार हुआ है इसको बाटली में भरके रखेंगे चार पाच महिने यह खराप नहीं होता इसको रूम टेंपरेचर पे भी रखा जा सकता है ज़रूरी नहीं है कि हमेशा इसको फ्रीस में रखना खाली सीधे रूम टेंपरेचर पे रखे रात में ताला पानी, आँकों में हमेशा काला काला दिखता है और कुछ दिखता ही नहीं उनकी भी ये सबसे थे होशा आज उट सह को He forestros या पीछे नसमें भी ये सबसे प्रदा है वह इसमें आपक्ति के रू ϗ में क्या है अगर कोई जहन है चुस्त जहन एक तो वो कांदा यूज नहीं कर सकते और दूसरा मद भी नहीं कर सकते तो उनके लिए ऐसी ही बीमारी अगर है तो एक दूसरी आउशत बता देता हूँ जो कांदा यूज नहीं करते और जो मद भी यूज नहीं करते उनके लिए बहुत अच्छी आउशद इसी बीमारी में जिनको कैटरेक्ट है, ग्लुकूमा है, रेटिनल डिटेच्मेंट है उसकी आउशद का नाम है गाय का मूतर गो मूतर गाय का मूतर इकठा कर लीजे, किसी बाठ लीजे और उसको रख लीजे इसी को एक एक थेम आँख में डालना है, बस, सी दे सी गाय का मूतर गाय माने देशी गाय देशी गाय का मूतर एक एक थेम रूज राथ को आँख में डालीए, सोते समय तो एक से सवा महीने में ये भी आपका cataract ठीक कर देगा, सवा दो महीने में ग्लूकुमा ठीक हो जाता है, और तीन महीने सब्सक्राइब डालें तो retinal detachment ठीक कर देगा, चार महीने लगाता है डालेंगे तो चश्मा उतार देगा आपका, अगर गाय बड़ी है, जो तीन चार वार मा बन चुकी है, उस गाय का मूत्र लेंगे तो filter कर लेंगे, और गाय की बच्छडी है, तो वो direct भी डाल सकते हैं, क्योंकि वो बहुत शुद्ध होता है और काफी कुछ filter हो के जाता है, आखों के रोग में, मैंने इस से अच्छी कोई औशद अभी तक नहीं देखी, वो मूत्र से अच्छे, एकड़म पैक्स फ्री, कॉस्ट फ्री, साइड एफेक्ट नहीं है और एकस्पाइरी देट कुछ भी नहीं है, हर गली हर गाओं में उपलग देखी, और गाओं माता इतनी अद्वुत है कि वो कभी भी मूत्र देने के लिए पैसे नहीं ले दे, आप दब्बा लगा दो, भर लो, लेकिन रखने का है काच्छ की बाटली, तो काच्छ की बाटली में अगर आप इसको भर के रखेंगे, तो ये कभी भी खराब भी होता, गो मूत्र 10 साल, 15 साल, 20 साल, 40 साल तक सुरक्षित रखता रहता है, तो इसमें कभी भी जन्तु नहीं पढ़ते हैं, ऐसा कहा जाता है कि गंगा जल में और गाई मूत्र में कभी भी जन्तु नहीं पढ़ते हैं, बने गंगा जल की जितनी पवित्रता है, गाई के मूत्र की भी उतनी ही पवित्रता है, तो इस गो मूत्र का आप भरपूर इस्तेमाल करिए आखों के लिए,